तो जय हिंद साथियों, आप लोग सामने फिर से नया वीडियो में स्वागत है। तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बस आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करो या ना करो उससे हमें कोई लेना देना नहीं। तो बस आप लोग वीडियो को पूरा देखें। तो मैं आप लोग को बहुत से वीडियो बनाया हूँ जिसमें से पॉजिटिव कमेंट्स और नेगेटिव कमेंट्स दोनों देखने को मिले हैं। तो उस चीज़ को मैं दिल पे और दिमाग पे बिल्कुल नहीं लेता हूँ। सब मेरे भाई है, जिनका सिलेक्शन नहीं भी हुआ है वो भी मेरे भाई है, जिनका हो गया वो भी भाई है। अब जिनका हो गया तो ऑलरेडी एक मतलब जिम्मेदार पर्सन बन गए हैं। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। तो इस वीडियो के माध्यम से C I S F constable fireman की आपकी जो रिज़ल्ट दी थी और रिज़ल्ट जो वैकेंसी से कम दी है, अब मैं ये बताने वाला हूँ कि आपकी सेकंड लिस्ट आएगी कि नहीं आएगी। और जिन कैंडिडेट्स का मेडिकल मिल रहा है, मेडिकल के बाद आपके मतलब री मेडिकल के टाइम जो मिल रहे हैं वो कितने दिन का, वो आपकी डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम के ऊपर। आपकी जैसे डिस्टेंस विजन ये सभी प्रॉब्लम में ना आपके बस 24 घंटा से ज़्यादा टाइम नहीं दिया जा रहा है, 24 घंटा 48 घंटा ये टाइम बस दिया जा रहा है। तो आप लोग को री मेडिकल वाले के लिए एक से एक दिन, एक दिन में नेक्स्ट डे आपके हो जाते हैं। ये हो गई। बात करते हैं आपकी सेकंड लिस्ट। सेकंड लिस्ट आएगी या नहीं आएगी, क्या होगी, क्योंकि वैकेंसी से कम का रिजल्ट दिया, दिया है, तो इस चीज़ को मैं लेकर चलता हूँ। तो मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूँ कि जो एक बार लिस्ट चढ़ गई है, बहुत ऐसे ऐसे कमेंट्स करते हैं, बहुत यूट्यूबर भी हैं कि बोलते हैं सेकंड लिस्ट आएगी। जो एक बार लिस्ट बन गई है, अब सेकंड लिस्ट आने की चांसेस नहीं है। ये गांठ बांध के सुन लीजिए, सेकंड लिस्ट आने की चांसेस बिल्कुल नहीं है। इसलिए नहीं है क्योंकि जो इसके सिलेक्शन जो भी अभी मेडिकल चल रहे हैं उसमें से ज़रूर कुछ कुछ कैंडिडेट्स डिसक्वालीफाई होंगे ही होंगे, क्योंकि आपके 1700 वैकेंसी से आपके 1700 समथिंग थे जो भी, उससे कम का ही रिजल्ट दिए। तो जो कैंडिडेट्स आपके बच गए हैं उसकी आपके नेक्स्ट ईयर जो वैकेंसी आएगी उसमें ये वैकेंसी आपके ऐड रहेंगे और उसमें वो लिख दिया जाएगा कि बैकलॉग वैकेंसी, यानी कि पिछले साल की ये वैकेंसी होगी, लेकिन आपके सेकंड रिजल्ट सेकंड लिस्ट जो आएगी उसकी नहीं आएगी। अब बात करते हैं एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम कि बहुत से कैंडिडेट्स बोल रहे हैं डॉक्यूमेंट्स वगैरह ज्वाइनिंग के टाइम पे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जानी है। ज्वाइनिंग जिनका जिनका सिलेक्शन हो गया उनको ज्वाइनिंग के टाइम पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जानी है। तो मैं बताता हूँ कि ज्वाइनिंग के टाइम पे आपके फालतू कोई डॉक्यूमेंट्स लेके नहीं लेके जानी है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट्स क्या होती है वो मैं बताता हूँ। आपकी टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपकी प्रोविजनल सर्टिफिकेट, आपकी मूल प्रमाण पत्र, ये अभी तीनों आपके मस्ट होनी चाहिए और सभी का पाँच पाँच कॉपी होनी चाहिए। एडमिट कार्ड भी आप लगा लो, रजिस्ट्रेशन पंजीयन जो भी, ये सभी रखना है आपके original tenth and twelfth dot clear.
उसके बाद आपकी कोशिश करो कि आपकी कम से कम पंद्रह से बीस फ़ोटो आप पासपोर्ट साइज़ का पहले से खिंचवा रखे हो तो वो भी सही है, नहीं तो फिर आप रिसेंट में खिंचवा लो, ठीक है। उसके बाद फिर आपके पैन कार्ड हो गए, आधार कार्ड हो गए, वोटर आईडी कार्ड हो गए, ये सभी आपके होनी चाहिए ओरिजिनल, और सभी की आप अपना मन के हिसाब से आप जीरोक्स करवा सकते हो चार पाँच छः। उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट में कम से कम दस आप जो ए फोर साइज़ का जो वाइट पेपर होता है वो कम से कम आपको रखना होगा। कभी-कभी एप्लीकेशन लिखने की आवश्यकता पड़ती है तो कहाँ ढूंढते फिरोगे, ठीक है, यहाँ तक हो गई। उसके बाद एक डॉक्यूमेंट्स और भी होते हैं आपके कास्ट सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट, जो बोलते हैं आपके E W S, general O B C, जो भी आपके ये होते हैं, ये सभी तो आपको लेके जाना ही है। जिनका वेरीफाई अभी तक मान लिया जाए अगर नहीं हुआ है, अभी तक बोला टाइम दे दिया गया है कि आपको जमा करना है, लेकिन फिर भी आपको वहाँ लेके जाना है। वहाँ बस वो खाली वेरीफाई करते हैं, लेकिन वहाँ से डिस्क्वालीफाई नहीं करते। जो कैंडिडेट्स का कोर्ट केस किसी भी तरह का एफआईआर है, आपके ऊपर एफआईआर किया गया है किसी के द्वारा, कोई एफआईआर किए है आपके ऊपर, तो हम आपको मैं बताता हूँ कि उसको जल्द से जल्द आप फाइनल करा ले, चाहे पैसे देकर करवा ले, किसी तरह मैनेज करवा ले, उसको बिल्कुल ख़त्म करवा ले, क्योंकि आपकी पुलिस वेरिफिकेशन होगी जब आप वहाँ जाओगे ट्रेनिंग सेंटर में। फिर जब वहाँ से ट्रेनिंग सेंटर वाले आपके पुलिस स्टेशन में, आपके एसडीएम ऑफिस में, जो कलेक्टर ऑफिस में, वहाँ आपके लेटर भेजते हैं, वो लेटर आपके एसपी ऑफिस में जाती है, एसपी ऑफिस से आपके थाना में जाते हैं, थाना से फिर आपके मतलब आपके सरपंच वगैरह आपके गांव में जाते हैं, तो वो वेरीफाई करते हैं कि इस कैंडिडेट्स का कोई थाना में रिकॉर्ड तो नहीं है। अगर आपके रिकॉर्ड रहेंगे थाना में रिकॉर्ड, तो फिर आपकी पुलिस वेरिफिकेशन नहीं होगी, वहाँ से आपके डी मतलब आपके लिख दिया जाएगा कुछ मतलब समथिंग, जो भी आपके नो वेरिफिकेशन लिखेगी, वेरिफिकेशन नॉट कंप्लीटेड, ठीक है, यहाँ तक हो जाएगी। वेरिफिकेशन नॉट कंप्लीटेड होगी तो फिर आपके फिर से सेकंड टाइम पे वेरिफिकेशन भेजेगा, उसमें भी नहीं हो पाएगी क्योंकि आपका तो एफ आई आर आपके ऊपर है। तो फिर आपकी सर्विस में काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट होगा, दो साल के अंदर आपको घर भी भेजा जा सकता है, ऐसी इसकी रूल एंड रेगुलेशन है। क्योंकि मेरे बैच का एक दोस्त को घर भेजा गया था एंड दो साल के पहले ही, लेकिन आपका दो साल के अंदर में ही वेरिफिकेशन आपकी मस्ट है, क्योंकि आपकी प्रोविजनल पीरियड जो होती है वो पूरी होनी चाहिए। उसके बाद आपकी प्रोविजनल पीरियड पूरी हो गई और ट्रेनिंग पूरी कर ली तो फिर आपको नहीं निकाल सकते हैं। तो आपकी जो भी तरह का लंद फंद का जो भी आपका झमेला है, लड़ाई झगड़ा, कुछ भी मारा पीटी, जो भी आपकी किसी प्रकार का आपका अपराध किए हैं, उसकी अगर आपके पास मतलब कि कंप्लेन है तो उसको मैनेज करवा दे, चाहे तो पैसे देकर किसी भी एंगल से उसको क्लियर करवा ले। क्योंकि चाहे ना वो लड़की का मैटर क्यों नहीं, खुलेआम मैं बताता हूँ, लड़की का मैटर हो, चोरी का मैटर हो, जो भी किसी, किसी भी चीज़ का मैटर हो, उसको क्लियर करवा लें। उसके बाद बोलते हैं कि जो भी कैंडिडेट्स अभी भी कुछ गलत है, मार्कशीट में फादर्स नेम कुछ है और आपके आधार कार्ड में कुछ है, आपकी रियलिटी क्या है, आपके गलत किसमें, आधार कार्ड में गलत है या मार्कशीट में गलत है या तो फिर सी I S F portal पे गलत है, अभी भी गलत है, तो कृपया करके एक एफिडेविट बनवा लीजिएगा। अभी ट्रेनिंग से जाते टाइम पे एफिडेविट बनवा लीजिएगा। फिर वहाँ आपके जहाँ आप ज्वाइन करोगे वहाँ तो आपके खदान ही है, वहाँ आपके सारा डेटा पूरा आपकी इतना भर्ती से लेके आपके एग्जाम मेडिकल सभी इतना मोटा हो जाते हैं, वो उसमें सारा आपके ही डॉक्यूमेंट होते हैं, वो सभी चेक करके फिर आपको करेक्शन कर दिया जाएगा। यहाँ तक एक पॉइंट और रह गई हमें ये बताने के लिए कि आपकी अटेस्टेशन फॉर्म जो दिए गए हैं उसको कैसे फिल करना है। एक इसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो प्रोवाइड करूंगा, उसमें फ़ोटो का साइज़ जो होता है वो कितना साइज़ का होता है वो मैं आप लोग को बताऊंगा। वो मैंने फ़ोटो खिंचवाया था, हो सकता है एक से दो पीस अगर बच रही होगी तो आपको मैं प्रोवाइड करूंगा कि इस साइज़ का फ़ोटो लगता है। अटेस्टेशन फॉर्म होता है, फैमिली डिटेल्स का फॉर्म होता है, तो ये सभी आपको रखना है। एक बात मैं आपको बताता हूँ कि आपके मम्मी पापा जो पेरेंट्स हैं उनका आधार कार्ड आप लेके चले जाइएगा, ऐसी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उनकी ओरिजिनल की नहीं बात कर रहा हूँ, उनकी फ़ोटोकॉपी की बात कर रहा हूँ, क्योंकि उनकी आधार कार्ड के कहीं कहीं आपके डेट ऑफ बर्थ की ज़रूरत पड़ती है कि आपके फादर्स नेम ये है, आपके मदर्स नेम ये है, तो उनकी डेट ऑफ बर्थ की कभी कहीं ऑप्शन आती है, तो फिर फ़ोन करके तो पूछ नहीं सकते आप ट्रेनिंग सेंटर में एग्जैक्ट आपके टाइम रहेंगे तभी फ्री टाइम में ही कॉल करेंगे ऐसे, क्योंकि बिल्कुल आपके टाइम मिल ट्रेनिंग ट्रेनिंग में शेड्यूल में आप बिजी रहोगे, ठीक है, तो इसीलिए लेके जाना, जीरोक्स करवा के लेके चले जाइए, दो से तीन हो गए। नेक्स्ट एक बात और आपकी आती है कि आपकी अकाउंट ओपन होनी चाहिए। आपकी एसबीआई में अकाउंट आप ओपन करवा लो, सेविंग अकाउंट ओपन करवाइए एसबीआई अकाउंट में, उसमें आपके पैसे दो से चार हज़ार जो भी अगर आपके पास पैसे अगर अच्छे हैं, अगर घर में अच्छे खासी आपकी मतलब कि प्रॉपर्टी है, तो उसमें आप दस हज़ार, बारह हज़ार, बीस हज़ार के आसपास पैसे रखिए। और फिर आपको चेक बुक इशू करवाना है वहाँ आपके बैंक मैनेजर से, जो भी आपके बैंक वाले स्टाफ है उनसे चेक बुक इशू करवाना है। तो चेक बुक इशू करवाने के बाद आपके वहाँ चेक बुक से आपके डिपेंड करते कि आपके जहाँ ट्रेनिंग सेंटर मिली है वहाँ आपकी चेक बुक से पैसे लिए जा रहे हैं या तो फिर कैश लिए जा रहे हैं, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा आपकी आठ हज़ार तो आपके जमा हो रहे हैं, तो अकाउंट में कोशिश कीजिएगा कि आठ हज़ार आपके मिनिमम रहे ही रहें, दस हज़ार आपके अकाउंट में रहे हैं, क्योंकि आप चेक से दीजिएगा पैसे और अगर अकाउंट में आपके बैलेंस नहीं हुई तो आपके ऊपर कंप्लेन हो जाएगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप चेक से डिपॉजिट अगर जहाँ किया जाएगा उनको चेक से अगर आप देंगे पैसे तो दस हज़ार आपके अकाउंट में होंगे तो आठ हज़ार आपके अकाउंट से कट हो जाएंगे। अगर वो कैश ले रहे हैं तो फ़ोन पे के माध्यम से प्रोवाइड कर दीजिएगा, नहीं तो फिर ऑनलाइन अगर फ़ोन पे ले रहे हैं तो फ़ोन पे के माध्यम से, अगर कैश ले रहे हैं तो फिर आपको प्लाटून वाइज आपको बाहर भेजा जाएगा बैंक अकाउंट से निकालने के लिए, एटीएम से निकालने के लिए, तो एटीएम भी आपके पास ज़रूर नहीं होनी चाहिए। बैंक का सामग्री का हो गया, आपके पासबुक आपके होनी चाहिए, आपके पासबुक हो गए, उसके बाद फिर आपके पैन कार्ड हो गए, उसके बाद फिर आपके चेकबुक हो गए, उसके बाद फिर आपके एटीएम कार्ड हो गए। एसबीआई का जिन्होंने नहीं खुलवाया हो कृपया करके खुलवा लीजिए। तो इतना आपके डेटा अभी रिसेंट की डेटा है। इसके बाद ट्रेनिंग सेंटर में सुई, धागा, बटन, टी शर्ट, जो भी जूता, pant, shirt, civil formal shoes, चाय, बिस्कुट, नाश्ता, क्या क्या लेके जाना है, घी, सभी मैं एक सेपरेट वीडियो लाऊंगा। वो पूरा ट्रेनिंग सेंटर के ऊपर ही रहेगी रहेगी कि मतलब कैसे लोकेशन पे जाना है, आपकी कौन से ट्रेनिंग सेंटर है, तो वहाँ से कैसे जाना है। मैं विद लाइव प्रूफ अपने दोस्त से दोस्त से बात करने के बाद वो मैं कॉल रिकॉर्ड करूँगा और फिर वो वीडियो में आप मेंशन करूँगा तो उसमें बताऊँगा। तो इस वीडियो में यही बताया कि आप लोग की सेकेंड लिस्ट नहीं आएगी और जो भाई का सिलेक्शन हो गया उसको कॉन्ग्रेचुलेसन, जिनकी सिलेक्शन नहीं हुई है तो उसको भी कॉन्ग्रेचुलेसन बोलना चाहता हूँ कि आप जंग जीते नहीं, लेकिन आप जंग को मतलब कि हारते हुए देखे हैं। जंग भले ही नहीं जीते हैं, लेकिन जंग को आप हारते हुए देखे हैं और उसका सामना किया है। वीर वही होता है जो युद्ध को लड़ता है और हारता है या जीतता है। जो वीर नहीं हो, वो युद्ध ही नहीं लड़ा, वो वीर कहाँ से? तो जो जीता है उनको भी उतना ही श्रेय जाता है, जो हारे हैं उनको भी उतना ही श्रेय जाता है। तो ऐसी कोई बात नहीं मेरे दोस्त, मेरे भाई, अभी बहुत सारे वैकेंसी है, कृपया बिल्कुल डीमोटिवेट ना हो। अगर जो वीडियो को पूरा देख रहे हो तो मैं आप लोग को आशा करता हूं कि आप प्रिपरेशन को जारी रखिए। फिर आप लोग की मोटिवेशनल के लिए मैं एक वीडियो बनाऊंगा cisf fireman में जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ वो अब क्या करें। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो कैसी लगी होगी हमें कमेंट्स करके बताइए। तब तक के लिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सभी कर भी सकते हो और ना भी कर सकते हो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।